School of Humanities SOH. Certificate Programmes. Certificate in Vedic Ganit CVG CVG 002 वैदिक अंकगणित। खंड एक वैदिक गणित सूत्र। इकाई एक एकाधिकेन पूर्वेण। एक दशमलव शून्य। उद्देश्य। इस इकाई के अध्ययन से आप भारतीय ज्ञान की परंपरा को जानेंगे, वैदिक गणित की पृष्ठभूमि को समझ पाएंगे। एक दशमलव एक। गणित के प्रश्नों को मौखिक रूप से हल करने में सक्षम होंगे। गुणन, योग, व्यवकलन तथा भाग करने की सरलतम विधि को जानेंगे। रचनात्मक बुद्धि का विकास होगा। नई गणना पद्धति का विकास करने में सक्षम होंगे। प्रस्तावना। जगतगुरु स्वामी श्री भारती कृष्ण तीर्थ महाराज जी के द्वारा वैदिक गणित के 16 सूत्र व 13 उपसूत्र बतलाए गए हैं, जिनके माध्यम से अत्यंत सरल व मौखिक रूप से गणित के कठिन प्रश्नों को भी शीघ्रातिशीघ्र हल किया जा सकता है। गणित की विभिन्न शाखाओं पर ये सूत्र लागू होते हैं, यथा अंकगणित, बीजगणित, रेखा गणित समतल तथा गोलीय त्रिकोणमिति समतल एवं घन ज्यामितीय और वैश्लेषिक, शंकव, ज्योतिर्विज्ञान, समाकल तथा अवकलन इत्यादि में भी ये सूत्र उपयोगी है। वस्तुतः शुद्ध तथा प्रयुक्त गणित में ऐसा कोई भाग नहीं है जिसमें इनका अनुप्रयोग न हो। इन्हीं सूत्रों में प्रथम सूत्र है एकाधिकेन पूर्वेण। इस सूत्र के माध्यम से गणित के कुछ विशेष प्रश्नों को बड़ी ही आसानी से हल किया जा सकता है। एक, दो। एकाधिकेन पूर्वेण सूत्र का अर्थ। सूत्र का अर्थ पहले वाली संख्या से एक अधिक के द्वारा, by one more than the previous one. यहाँ एकाधिक से तात्पर्य एक का एकाधिक दो है, एक प्लस एक दो, दो का एकाधिक तीन है, दो प्लस एक तीन, दस का एकाधिक ग्यारह है, दस प्लस एक ग्यारह, पच्चीस का एकाधिक छब्बीस है, पच्चीस प्लस एक छब्बीस, सैंतीस का एकाधिक अड़तीस है, सैंतीस प्लस एक अड़तीस, छप्पन का एकाधिक सत्तावन है, छप्पन प्लस एक सत्तावन, निन्यानवे का एकाधिक एक सौ है, निन्यानवे प्लस एक एक सौ। इस एक सूत्र के माध्यम से हम गुणा, योग, घटाना व भाग कर सकते हैं।
ध्यातव्य है कि यह सूत्र सर्वत्र लागू नहीं किया जा सकता। इस सूत्र की कुछ सीमाएं हैं। आइए सबसे पहले हम इस सूत्र से गुणन विधि को जानेंगे। एक, तीन। गुणन विधि का अंत में पाँच फीट वाली संख्याओं का वर्ग करना। ऐसी संख्याएं जिनका इकाई अंक पाँच फीट हो और उनका वर्ग निकालना हो तो वहां इस सूत्र के माध्यम से बड़ी ही सरल मौखिक प्रक्रिया से वर्ग निकाला जा सकता है। वर्ग से तात्पर्य होता है किसी संख्या को स्वयं उसी संख्या से गुणा करना, पंद्रह फीट को पंद्रह फीट से ही गुणा करना। पंद्रह फीट का वर्ग निकालना हो तो इसे इस प्रकार लिखा जाएगा एक सौ बावन अथवा पंद्रह एक्स पंद्रह। पंद्रह फीट में इकाई अंक पाँच फीट है तथा दहाई अंक एक है। पंद्रह फीट में पूर्व पहले वाली संख्या एक है। सूत्र कहता है कि पूर्व अर्थात पहले वाली संख्या से एक अधिक के द्वारा। यहाँ पूर्व वाली संख्या एक है तथा एक से एक अधिक एक प्लस एक खुश स्माइली दो होता है। दो फीट को एक से गुणा करें, गुणा करने पर हमें दो एक्स एक दो फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का बायां भाग है। अब हम अंतिम अंकों, इकाई के अंकों को गुणा करते हैं। हमारा इकाई का अंक है पाँच फीट। पाँच फीट को पाँच फीट से गुणा करने पर पाँच एक्स पाँच खुश स्माइली पच्चीस फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का दायां भाग है। अब हम बाएं उत्तर दो और दाएं उत्तर पच्चीस को एक पंक्ति में लिखेंगे दो सौ पच्चीस फीट। आता हमारा उत्तर है पंद्रह एक्स पंद्रह दो सौ पच्चीस। वर्ग करने की इस विधि को अब हम चित्र एक के माध्यम से समझते हैं। चित्र एक। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। उत्तर की जांच के लिए प्राचीन काल से ही भारत में नवांक विधि प्रचलित है। नवांक को बीजांक भी कहा जाता है। नवांक प्राप्त करने के लिए किसी भी संख्या के सभी अंकों को जोड़ लेते हैं। ऐसा तब करते हैं जब तक उत्तर में एक अंक प्राप्त न हो जाए। जैसे पाँच हजार आठ सौ छत्तीस का बीजांक निकालना है, पाँच प्लस आठ प्लस तीन प्लस छः बाईस, पुनः दो प्लस दो चार, यह चार संख्या ही नवांक या बीजांक कहलाएगी। गुणा की जांच विधि। पहली संख्या का बीजांक x, दूसरी संख्या का बीजांक प्राप्त गुणनफल का बीजांक, उत्तर का बीजांक। पहली संख्या का बीजांक एक प्लस पाँच छः, दूसरी संख्या का बीजांक एक प्लस पाँच छः।
प्राप्त गुणनफल का बीजांक, उत्तर का बीजांक दो प्लस दो प्लस पाँच नौ। पहली संख्या का बीजांक छः एक्स, दूसरी संख्या का बीजांक छः, प्राप्त गुणनफल का बीजांक, उत्तर का बीजांक नौ। छः छः छत्तीस, तीन प्लस छः नौ, आधा उत्तर सही है। एक अन्य उदाहरण से पुनः अब इस वर्ग विधि को समझते हैं। पचहत्तर फीट का वर्ग निकालना हो तो इसे इस प्रकार लिखा जाएगा सात सौ बावन अथवा पचहत्तर पचहत्तर। पचहत्तर फीट में इकाई अंक पाँच फीट है तथा दहाई अंक सात फीट है। पचहत्तर फीट में पूर्व पहले वाली संख्या सात फीट है। सूत्र कहता है कि पूर्व अर्थात पहले वाली संख्या से एक अधिक के द्वारा। यहाँ पूर्व वाली संख्या सात फीट है तथा सात फीट से एक अधिक सात प्लस एक खुश स्माइली आठ फीट होता है। आठ फीट को सात फीट से गुणा करने पर हमें आठ सात खुश स्माइली छप्पन फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का बायां भाग है। अब हम अंतिम अंकों, इकाई के अंकों को गुणा करते हैं। हमारा इकाई का अंक है पाँच। पाँच फीट को पाँच फीट से गुणा करने पर पाँच एक्स पाँच खुश स्माइली पच्चीस फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का दायां भाग है। अब हम बाएं उत्तर छप्पन और दाएं उत्तर पच्चीस को एक पंक्ति में लिखेंगे पाँच हजार छह सौ पच्चीस फीट। आता हमारा उत्तर है पचहत्तर एक्स पचहत्तर पाँच हजार छह सौ पच्चीस। वर्ग करने की इस विधि को अब हम चित्र माइनस दो के माध्यम से समझते हैं। एक अन्य उदाहरण से पुनः अब इस वर्ग विधि को समझते हैं। एक सौ पाँच फीट का वर्ग निकालना हो तो इसे इस प्रकार लिखा जाएगा एक हजार बावन अथवा एक सौ पाँच। एक सौ पाँच एक। एक सौ पाँच फीट में इकाई अंक पाँच फीट है। एक सौ पाँच फीट में से पूर्व पहले वाली संख्या दस फीट है। सूत्र कहता है कि पूर्व अर्थात पहले वाली संख्या से एक अधिक के द्वारा। यहाँ पूर्व वाली संख्या दस फीट है तथा दस फीट से एक अधिक दस प्लस एक खुश स्माइली ग्यारह फीट होता है। ग्यारह फीट को दस फीट से गुणा करने पर हमें ग्यारह दस खुश स्माइली एक सौ दस फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का बायां भाग है। अब हम अंतिम अंकों, इकाई के अंकों को गुणा करते हैं। हमारा इकाई का अंक है पाँच। पाँच फीट को पाँच फीट से गुणा करने पर पाँच एक्स पाँच खुश स्माइली पच्चीस फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का दायां भाग है। अब हम बाएँ उत्तर 110 और दाएँ उत्तर 25 को एक पंक्ति में लिखेंगे 11025 फीट। आता हमारा उत्तर है 105 एक्स 105 11025। वर्ग करने की इस विधि को अब हम चित्र तीन के माध्यम से समझते हैं। चित्र तीन। तो आपने देखा कि ऐसी संख्याएँ जिनके अंत में पाँच फीट है, उनका वर्ग करना कितना आसान है। वस्तुतः आप अंत में पाँच फीट वाली संख्याओं के वर्ग की गणना अपने मन में भी कर सकते हैं। ख, अंतिम अंकों का योग दस फीट हो, उनको गुणा करना। यह सूत्र न केवल उन संख्याओं पर लागू होता है जिनके अंत में पाँच फीट हो, अपितु यह सूत्र उन संख्याओं पर भी लागू होता है जिनके इकाई अंकों का योग 10 फीट हो तथा बाकी अंक समान हो, जैसे 24 एक्स छब्बीस। यहाँ इकाई के अंक चार फीट व छह फीट है, जिनका योग चार प्लस छः खुश स्माइली दस फीट है। अन्य अंक समान है दो फीट और दो फीट। इस प्रकार हम इस संख्या का गुणन उसी पद्धति से निकाल सकते हैं जिससे हमने अंत में पाँच वाली संख्याओं का वर्ग निकाला था। इनमें से पूर्व पहले वाली संख्या दो फीट है। सूत्र कहता है कि पूर्व अर्थात पहले वाली संख्या से एक अधिक के द्वारा। यहाँ पूर्व वाली संख्या दो फीट है तथा दो फीट से एक अधिक दो प्लस एक खुश स्माइली तीन फीट होता है। तीन फीट को दो फीट से गुणा करने पर हमें तीन एक्स दो छह फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का बायां भाग है। अब हम अंतिम अंकों, इकाई के अंकों को गुणा करते हैं। हमारे इकाई के अंक हैं चार फीट तथा छह फीट। चार फीट को छह फीट से गुणा करने पर चार छह खुश स्माइली चौबीस फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का दायां भाग है। अब हम बाएँ उत्तर छह और दाएँ उत्तर चौबीस को एक पंक्ति में लिखेंगे 624 फीट। आता हमारा उत्तर है चौबीस छब्बीस छः सौ चौबीस। गुणा करने की इस विधि को अब हम चित्र चार के माध्यम से समझते हैं। चित्र चार। एक अन्य उदाहरण से पुनः अब इस गुणन विधि को समझते हैं।
एक सौ सात इंटू एक सौ तीन एक्स एक सौ तीन। यहाँ इकाई के अंक सात फीट व तीन फीट हैं, जिनका योग सात प्लस तीन दस फीट है। अन्य अंक समान है दस फीट और दस फीट। एक सौ सात एक्स एक सौ तीन। इनमें से पूर्व पहले वाली संख्या दस फीट है। सूत्र कहता है कि पूर्व अर्थात पहले वाली संख्या से एक अधिक के द्वारा। यहाँ पूर्व वाली संख्या दस फीट है तथा दस फीट से एक अधिक दस प्लस एक खुश स्माइली ग्यारह फीट होता है। ग्यारह फीट को दस फीट से गुणा करने पर हमें ग्यारह दस खुश स्माइली एक सौ दस फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का बायां भाग है। अब हम अंतिम अंकों, इकाई के अंकों को गुणा करते हैं। हमारे इकाई के अंक हैं सात फीट तथा तीन फीट। सात फीट को तीन फीट से गुणा करने पर सात एक्स तीन खुश स्माइली इक्कीस फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का दायां भाग है। अब हम बाएं उत्तर एक सौ दस और दाएं उत्तर इक्कीस को एक पंक्ति में लिखेंगे ग्यारह हजार इक्कीस। आता हमारा उत्तर है एक सौ सात एक्स एक सौ तीन ग्यारह हजार इक्कीस। गुणा करने की इस विधि को अब हम चित्र पाँच के माध्यम से समझते हैं। चित्र पाँच, गुणा की जांच विधि। पहली संख्या का बीजांक x, दूसरी संख्या का बीजांक प्राप्त गुणनफल का बीजांक, उत्तर का बीजांक। पहली संख्या का बीजांक एक प्लस शून्य प्लस सात आठ, दूसरी संख्या का बीजांक एक प्लस शून्य प्लस तीन चार। प्राप्त गुणनफल का बीजांक, उत्तर का बीजांक एक प्लस दस प्लस दो प्लस एक पाँच। पहली संख्या का बीजांक आठ एक्स, दूसरी संख्या का बीजांक चार, प्राप्त गुणनफल का बीजांक, उत्तर का बीजांक पाँच। आठ चार बत्तीस, तीन प्लस दो पाँच, आधा उत्तर सही है। एक अन्य उदाहरण से पुनः अब इस गुणन विधि को समझते हैं। इक्यानवे एक्स निन्यानवे। यहाँ इकाई के अंक एक व नौ फीट हैं, जिनका योग एक प्लस नौ दस फीट है। अन्य अंक समान है नौ फीट और नौ फीट। इक्यानवे एक्स निन्यानवे। इनमें से पूर्व पहले वाली संख्या नौ फीट है। सूत्र कहता है कि पूर्व अर्थात पहले वाली संख्या से एक अधिक के द्वारा। यहाँ पूर्व वाली संख्या नौ फीट है तथा नौ फीट से एक अधिक नौ प्लस एक खुश स्माइली दस फीट होता है। दस फीट को नौ फीट से गुणा करने पर हमें दस एक्स नौ नब्बे फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का बायां भाग है। अब हम अंतिम अंकों, इकाई के अंकों को गुणा करते हैं। हमारे इकाई के अंक हैं एक तथा नौ फीट। एक को नौ फीट से गुणा करने पर एक एक्स नौ शून्य नौ संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का दायां भाग है। दाईं ओर के हिस्से में सर्वदा दो अंकों की ही संख्या लिखनी चाहिए, अतः हमने नौ को शून्य नौ लिखा है। अब हम बाएं उत्तर नब्बे और दाएं उत्तर शून्य नौ को एक पंक्ति में लिखेंगे नौ हज़ार नौ फीट। आता हमारा उत्तर है इक्यानवे एक्स निन्यानवे नौ हज़ार नौ। गुणा करने की इस विधि को अब हम चित्र छः के माध्यम से समझते हैं। चित्र छः। ध्यातव्य है कि इस प्रक्रिया का विस्तार भी किया जा सकता है। यदि अंत के दोनों अंकों का योग 100 हो और शेष अंक समान हो तो भी यही नियम लागू होगा, जैसे एक हज़ार दो एक्स एक हज़ार अट्ठानवे, एक हज़ार दो एक्स एक हज़ार अट्ठानवे। यहाँ अंतिम दो अंक शून्य दो व अट्ठानवे फीट है, जिनका योग शून्य दो नौ आठ एक सौ फीट है। अन्य अंक समान है दस फीट और दस फीट। एक हज़ार दो एक्स एक हज़ार अट्ठानवे। इनमें से पूर्व पहले वाली संख्या दस फीट है। सूत्र कहता है कि पूर्व अर्थात पहले वाली संख्या से एक अधिक के द्वारा। यहाँ पूर्व वाली संख्या दस फीट है तथा दस फीट से एक अधिक दस प्लस एक खुश स्माइली ग्यारह फीट होता है। ग्यारह फीट को दस फीट से गुणा करने पर हमें ग्यारह दस खुश स्माइली एक सौ दस फीट संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का बायां भाग है। अब हम अंतिम दो अंकों को गुणा करते हैं। हमारे अंतिम दो अंक हैं शून्य दो तथा अट्ठानवे फीट। शून्य दो को अट्ठानवे फीट से गुणा करने पर शून्य दो एक्स अट्ठानवे शून्य एक नौ छः संख्या प्राप्त होती है। यह उत्तर का दायां भाग है। यहाँ दाईं ओर के हिस्से में सर्वदा चार अंकों की ही संख्या लिखनी चाहिए। आथ हमने एक सौ छियानवे फीट को शून्य एक नौ छः लिखा है। अब हम बाएं उत्तर एक सौ दस और दाएं उत्तर शून्य एक नौ छः को एक पंक्ति में लिखेंगे ग्यारह लाख एक सौ छियानवे। आता हमारा उत्तर है एक हज़ार दो एक्स एक हज़ार अट्ठानवे ग्यारह लाख एक सौ छियानवे। गुणा करने की इस विधि को अब हम चित्र माइनस सात के माध्यम से समझते हैं। चित्र सात एक चार। योग विधि। योग अथवा संकलन को ही सामान्य भाषा में जोड़ना कहा जाता है। अब हम एकाधिकेन पूर्वेण सूत्र से जोड़ने की प्रक्रिया को समझेंगे। सूत्र है एकाधिकेन पूर्वेण सूत्र कहता है कि पूर्व अर्थात पहले वाली संख्या से एक अधिक के द्वारा।
सुविधा के लिए हम एकाधिक को दर्शाने के लिए कि ये एक चिन्ह बिंदु निश्चित कर लेते हैं। बिंदु का मान एक होता है। किसी अंक के ऊपर यदि बिंदु लगाया गया है तो उसे एकाधिक मानना चाहिए, यथा तीन तीन प्लस एक चार, नौ नौ प्लस एक दस, पाँच पाँच प्लस एक छः। जोड़ करते समय नौ से अधिक संख्या आते ही बाईं ओर के अंक के ऊपर एकाधिक बिंदु लगा देना चाहिए और फिर पुनः इकाई के अंक को लेकर जोड़ने की प्रक्रिया प्रारंभ कर देनी चाहिए। इसे अब एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। हमें पाँच हजार आठ सौ छत्तीस, तीन हजार सात सौ पचानवे और एक हजार तैंतालीस का योग करना है। सबसे पहले इकाई के अंकों को जोड़ना प्रारंभ करते हैं। इकाई के अंक हैं छः, पाँच व तीन। यहाँ छः और पाँच को जोड़ने पर ग्यारह संख्या प्राप्त होती है, जो कि नौ से अधिक है। आता पाँच के बाईं के अंक नौ पर एकाधिक चिन्ह लगाएं। अब शेष बचा एक। उस एक में इकाई का तीन अंक जोड़कर संख्या प्राप्त हुई चार। इस चार अंक को उत्तर में लिख दें। अब दहाई के अंकों को जोड़ना प्रारंभ करते हैं। दहाई के अंक हैं तीन, नौ व चार। नौ संख्या के ऊपर बिंदु है, आता नौ का एकाधिक है नौ प्लस एक दस। तीन और नौ का एकाधिक दस को जोड़ने पर संख्या प्राप्त हुई तीन प्लस दस तेरह। यह तेरह संख्या नौ से अधिक है, आता इसके नौ बाईं ओर की संख्या सात पर एकाधिक चिन्ह लगा दें। अब तीन व चार को जोड़ देने पर संख्या प्राप्त होती है सात। इस सात अंक को उत्तर में लिख दें। अब सैकड़ा के अंकों को जोड़ना प्रारंभ करते हैं। सैकड़ा के अंक है आठ, सात व शून्य। सात संख्या के ऊपर बिंदु है, आधा सात का एकाधिक है सात प्लस एक आठ। आठ और सात का एकाधिक आठ को जोड़ने पर संख्या प्राप्त हुई आठ प्लस आठ सोलह। यह सोलह संख्या नौ से अधिक है, आधा इसके सात बाईं ओर की संख्या तीन पर एकाधिक चिन्ह लगा दें। अब छह व शून्य को जोड़ देने पर संख्या प्राप्त होती है छह। इस छह अंक को उत्तर में लिख दें। अब हजार के अंकों को जोड़ना प्रारंभ करते हैं। हजार के अंक हैं पाँच, तीन व एक। तीन संख्या के ऊपर बिंदु है, आता तीन का एकाधिक है तीन प्लस एक चार। पाँच और तीन का एकाधिक चार को जोड़ने पर संख्या प्राप्त हुई पाँच प्लस चार नौ। अब नौ व एक को जोड़ देने पर संख्या प्राप्त होती है दस।
यह दस संख्या नौ से अधिक है, अतः इस एक के बाईं ओर की शून्य लिखे व उस पर एकाधिक चिन्ह लगा दें तथा शून्य अंक को उत्तर में लिख दें। अंत में शून्य प्लस एक एक इस एक संख्या को दाहिनी ओर उत्तर में लिख दें। अब हमें पाँच हजार आठ सौ छत्तीस, तीन हजार सात सौ पचानवे और एक हजार तैंतालीस का योग प्राप्त हुआ दस हजार छः सौ चौहत्तर। इस विधि से चाहे जितनी लंबी व बड़ी संख्याएँ हों, उनका योग बिना किसी त्रुटि के बड़ी सरलता के साथ किया जा सकता है। उत्तर जांच करने की विधि। उत्तर की जांच के लिए प्राचीन काल से ही भारत में नवांक विधि प्रचलित है। नवांक को बीजांक भी कहा जाता है। नवांक प्राप्त करने के लिए किसी भी संख्या के सभी अंकों को जोड़ लेते हैं। ऐसा तब तक करते हैं जब तक उत्तर में एक अंक प्राप्त न हो जाए। जैसे पाँच हजार आठ सौ छत्तीस का बीजांक निकालना है, पाँच प्लस आठ प्लस तीन प्लस छः बाईस, पुनः दो प्लस दो चार, यह चार संख्या ही नवांक या बीजांक कहलाएगी। इसी प्रकार तीन हजार सात सौ पचानवे का नवांक निकालना है, तीन प्लस सात प्लस नौ प्लस पाँच चौबीस, पुनः दो प्लस चार छः, यह छः संख्या ही नवांक अथवा बीजांक कहलाएगी। अब एक हजार तैंतालीस का नवांक निकालना है, एक प्लस शून्य प्लस चार प्लस तीन आठ, यह आठ संख्या ही नवांक कहलाएगी। उत्तर की जांच के लिए प्रत्येक संख्या का नवांक लिया जाता है। अंत में सभी प्रश्न की संख्याओं के नवांकों का पुनः नवांक निकाल लिया जाता है। यथा चार प्लस छः प्लस आठ अठारह, एक प्लस आठ नौ। उत्तर की संख्याओं के नवांक भी निकाल लिया जाता है। यथा एक प्लस शून्य प्लस छः प्लस सात प्लस चार अठारह, एक प्लस आठ नौ। यदि प्रश्न की संख्याओं के नवांक व उत्तर की संख्याओं के नवांक दोनों समान हैं तो उत्तर ठीक है, अन्यथा नहीं। आइए इस जांच की प्रक्रिया को हम चित्र आठ के माध्यम से समझते हैं। जोड़ने में दशमलव का प्रयोग। जोड़ने, घटाने एवं गुणा करने में दशमलव की बड़ी महत्ता है। दशमलव के जोड़, घटाव व गुणा करने के प्रश्नों को हल करने की वही प्रक्रिया है जो बिना दशमलव के प्रश्न को हल करने की होती है। इसमें प्रश्न को हल करने के पश्चात यत स्थान पर दशमलव लगाया जाता है। मैं पन्न को हल करने के पश्चात यच। इसे अब एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। हमें पाँच सौ छियानवे दशमलव सात पाँच व चार सौ छियासी दशमलव छः छः का योग करना है। एक।
पाँच। व्यवकलन विधि। व्यवकलन को ही घटाना भी कहा जाता है। एकाधिकेन पूर्वेण सूत्र के माध्यम से घटाने की पद्धति को लागू करने से पहले परस्पर मित्र अंक क्या होते हैं, यह समझना आवश्यक है। परस्पर मित्र अंक। जिन दो अंकों का योग दस होता है, वे परस्पर मित्र अंक कहलाए जाते हैं। इन मित्र अंकों को इस प्रकार जाना जा सकता है, दो का मित्र आठ, सात का मित्र तीन, एक का मित्र नौ, पाँच का मित्र पाँच तथा चार का मित्र छः। एकाधिकेन पूर्वेण सूत्र द्वारा व्यवकलन बटा घटाना। एकाधिकेन पूर्वेण सूत्र कहता है कि पूर्व अर्थात पहले वाली संख्या से एक अधिक के द्वारा। सुविधा के लिए हम एकाधिक को दर्शाने के लिए के लिए एक चिन्ह बिंदु शून्य निश्चित कर लेते हैं। बिंदु का मान एक होता है। किसी अंक के ऊपर यदि बिंदु लगाया गया है तो उसे एकाधिक मानना चाहिए। इस सूत्र के माध्यम से घटाने की क्रिया केवल तभी की जाती है जब नीचे का अंक बड़ा हो तथा ऊपर का अंक छोटा होता है। इसे एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। इक्यानवे से अड़तालीस। यहाँ इकाई के अंक हैं एक तथा आठ फीट। ऊपर का इकाई का अंक एक नीचे के इकाई अंक आठ फीट से छोटा है। एक में से आठ फीट घटाया नहीं जा सकता। अब यहाँ एकाधिकेन पूर्वेण सूत्र के माध्यम से आठ फीट के पूर्व में जो अंक चार फीट है उस पर एकाधिक चिन्ह बिंदु लगाएंगे। अब आठ फीट का परस्पर मित्र अंक है दो फीट। इस दो फीट को ऊपर वाले इकाई अंक एक के साथ जोड़ देंगे, दो प्लस एक तीन। इस प्रकार हमें उत्तर का दाहिना अंक प्राप्त हुआ जो तीन है। अब दहाई के अंक है नौ फीट तथा एकाधिक चिन्ह वाला चार फीट, चार प्लस एक पाँच। ऊपर का दहाई का अंक नौ फीट नीचे के दहाई के अंक पाँच फीट से बड़ा है। अतः यहाँ परस्पर मित्र अंक की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब नौ में से एकाधिक चिन्ह वाला चार फीट अर्थात पाँच घटाने पर संख्या प्राप्त होती है चार। इस प्रकार हमें उत्तर का दाहिना अंक प्राप्त हुआ जो चार है। इक्यानवे से अड़तालीस तैतालीस घटाने में दशमलव का प्रयोग कीजिए। जिस प्रकार जोड़ने में हमने दशमलव लगाने की प्रक्रिया को जाना, उसी प्रक्रिया को हमें घटाने में भी दशमलव को यथोचित स्थान पर लगाना होगा। दशमलव के जोड़, घटाव व गुणा करने के प्रश्नों को हल दशमलव के प्रश्न को हल करने की होती है। करने की वही प्रक्रिया है जो बिना करने की वही प्रक्रिया है। जो इसे अब एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। हमें सात सौ चौंतीस दशमलव दो चार में से चार सौ दशमलव छह नौ को घटाना है। एक छह भाग विधि। एकाधिकेन पूर्वेण सूत्र के माध्यम से आवर्त दशमलव के प्रश्नों को बड़ी ही सरलता से हल किया जा सकता है। यहाँ हम ऐसे भिन्नों को उदाहरण के रूप में लेंगे जिनके हर का चरमांक नौ हो, यथा एक बटा उन्नीस, एक बटा उनतीस, एक बटा उनतालीस, एक बटा उनचास, एक बटा उनसठ, एक बटा उनहत्तर इत्यादि। एक बटा उनतालीस एक भिन्न संख्या है। इस भिन्न में एक अंश है तथा उनतालीस हर है। हर का चरम अंक नौ है। एकाधिकेन पूर्वेण सूत्र के माध्यम से इस भिन्न को सरलता से हल किया जा सकता है। सूत्र कहता है कि पूर्व अर्थात पहले वाली संख्या से एक अधिक के द्वारा एक बटा उनतालीस में हर उनतालीस है तथा इसमें पूर्व वाली संख्या तीन है। तीन से एक अधिक संख्या है तीन प्लस एक चार, तीन प्लस एक चार। भिन्न का अंश एक ही हमारे उत्तर का इकाई अंक होता है, जिसे उत्तर में सर्वाधिक दाईं ओर लिखा जाता है। अब चरम अंक नौ से पूर्व वाली संख्या है तीन, इस तीन से एक अधिक है चार। चार को हम उत्तर में प्राप्त एक अंक से गुणा चार एक्स एक चार करते हैं और प्राप्त अंक चार को एक के बाईं ओर लिखेंगे। अब प्राप्त अंक चार को पुनः चार से गुणा करेंगे। गुणा करने पर संख्या प्राप्त हुई सोलह। इसमें से छह को चार के बाईं ओर लिखेंगे व एक को छह से थोड़ा नीचे बाईं ओर लिखेंगे ताकि अगली संख्या में उसे एक को जोड़ सकें। अब चार को छह से गुणा करें। गुणा करने पर संख्या प्राप्त हुई चौबीस। चौबीस में एक जोड़ने पर संख्या प्राप्त हुई पच्चीस। अब पाँच को छह के बाईं ओर लिखे व दो को पाँच से थोड़ा नीचे बाईं ओर लिखेंगे ताकि अगली संख्या में उसे दो को जोड़ सकें। अब चार को पाँच से गुणा करें। गुणा करने पर संख्या प्राप्त हुई बीस। बीस में दो जोड़ने पर संख्या प्राप्त हुई बाईस। अब दो को पाँच के बाईं ओर लिखे व दो को दो से थोड़ा नीचे बाईं ओर लिखेंगे ताकि अगली संख्या में उसे दो को जोड़ सके। अब चार को दो से गुणा करें। गुणा करने पर संख्या प्राप्त हुई आठ। आठ में दो जोड़ने पर संख्या प्राप्त हुई दस। अब शून्य को दो के बाईं ओर लिखे व एक को शून्य से थोड़ा नीचे बाईं ओर लिखेंगे। अब शून्य के बाद अंकों की पुनरावृत्ति होने लगेगी। आता यह प्रक्रिया तब तक की जाती है जब तक अंक दोबारा न आने लगे।
जैसे ही सभी अंकों की आवृत्ति होने लगेगी, वैसे ही यह प्रक्रिया समाप्त कर दी जाएगी। अंकों का आना खत्म नहीं होगा और उनकी आवृत्ति होगी, इसलिए उत्तर लिखते समय जिन अंकों की आवृत्ति हो रही है उन्हें अंकों के ऊपर एक रेखा खींचकर दिखाया जाता है। आता अब हमें उत्तर प्राप्त हो चुका है। एक बटा उनतालीस शून्य दशमलव शून्य दो पाँच छः चार एक। एक सात सारांश। इस अध्याय में हमने गणित के कुछ प्रश्नों को बड़े ही रोचक तरीके से हल करने की प्रक्रिया को समझा। संख्याओं का वर्ग निकालना हो, गुणा करना हो, योग करना हो, व्यवकलन करना हो अथवा भिन्न को दशमलव में बदलना हो तो कुछ विशेष प्रकार के प्रश्नों को इस एकाधिकेन पूर्वेण सूत्र के माध्यम से बड़ी ही सरलता व शीघ्रता से हल किया जा सकता है। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पाठ के साथ।